Hello students, my name is Azhar Khan and welcome to my YouTube channel khantrickster। इस वैकेंसी के बारे में डिटेल में जानने से पहले ये जान लीजिए, केवल इसके लिए जो अप्लाई कर सकते हैं वो है अनमैरिड मेल कैंडिडेट्स। जो मर्द जिनकी शादी नहीं हुई है वही केवल इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो को भी आप ही सब देखेगा क्योंकि शादीशुदा वालों के लिए ये वैकेंसी बिल्कुल भी नहीं है। सो, आज की वैकेंसी के बारे में जान लीजिए दोस्तों, इंडियन एयरफोर्स की तरफ से अनाउंस की गई है, नॉन कॉम्बेटेंट की पोस्ट है दोस्तों। कौन सी ट्रेड में क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, क्या एज और क्वालिफिकेशन है, क्या सैलरी रहने वाली है, सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और दूसरों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा जो इंडियन एयरफोर्स में भर्ती होना चाहते हैं। सो, यहाँ पर देखिए, जानने से पहले ये मैं आपको बता दूं भाई, एक सितंबर से दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की तैयारी हमारे चैनल पर शुरू होने जा रही है। मैथ्स और रीजनिंग की क्लासेस होंगी डेली बेसिस पर, इसलिए जो बच्चे दिल्ली पुलिस का इंतजार कर रहे हैं या फॉर्म का इंतजार कर रहे हैं, तैयारी में लगे हुए हैं, जिनकी अधूरी तैयारी है या फिर जिन्होंने तैयारी करना शुरू भी नहीं किया है, उनके लिए खास इन्फॉर्मेशन है। तो इस इन्फॉर्मेशन को उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। इस क्लासेस के लिए, इन क्लासेस के लिए आपको एक रुपया भी पे नहीं करना, ये यूट्यूब पे हमारे चैनल पर फ्री में अवेलेबल आपको की जाएंगी, ठीक है। सो शुरुआत करते हैं आज की इस वैकेंसी के बारे में। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले पोस्ट नेम और वैकेंसी के बारे में जान लीजिए, कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं। यहाँ पर देखिए, जो पोस्ट है दोस्तों वो अग्निवीर नॉन कॉम्बेटेंट की पोस्ट है। अग्निवीर पोस्ट कौन सी होती है आप जानते हैं, जो चार साल के लिए जिसमें भर्ती की जाती है, ठीक है भाई। हाउस कीपिंग और हॉस्पिटैलिटी ट्रेड में ये वैकेंसी निकली गई है, ठीक है। नंबर ऑफ वैकेंसीज अभी तक डिस्क्लोज नहीं हुई है, कितनी भी नंबर ऑफ वैकेंसीज हो सकती हैं ये ऑफिशियल नोटिस के द्वारा आपको बता दिया जाएगा जैसे टाइम बीतेगा, ठीक है भाई। और यहां पर देखिए, जैसे कि मैंने कहा, only unmarried male candidates can apply for this, ठीक है। फीमेल्स के लिए जॉब नहीं है या शादीशुदा मेल हो चाहे फीमेल्स, किसी के लिए जॉब नहीं है, केवल अनमैरिड मेल कैंडिडेट्स के लिए जॉब है। आगे बात करते हैं इंपॉर्टेंट चीज की, वो है हमारी एज और क्वालिफिकेशन। अगर आपका जन्म दो जनवरी दो हज़ार चौबीस के बाद और दो जुलाई दो हज़ार सात से पहले हुआ है, इनके इसके बीच हुआ है, मैक्सिमम एज लिमिट इक्कीस साल है आपकी, ठीक है। क्वालिफिकेशन दसवीं पास होनी चाहिए और अदर क्वालिफिकेशन कुछ भी नहीं मांगा गया आपसे, राइट। यहां पर देखिए नेक्स्ट फॉर्म की फीस, यहां पर देखिए फॉर्म की फीस ऑनलाइन होता तो फॉर्म की फीस भी लगती, लेकिन ये फॉर्म आपका ऑफलाइन भरा जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट से Agnipath Vayu dot C D A C dot in पर जाकर आप इसका फॉर्म डाउनलोड करेंगे, उसको फिलअप करेंगे, उसको पोस्ट ऑफिस जाकर स्पीड पोस्ट के थ्रू उसको भेज देंगे। एड्रेस जो होगा वो उसका Official Notification पे आपकी स्टेट के अकॉर्डिंग वहां पर मेंशन है, वो आप देख लीजिएगा, ठीक है। Official Notification में जाकर डॉक्यूमेंट जो अटैच होंगे वो मैं बता देता हूं आपको। एजुकेशन क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट लगेगा आपका, ठीक है। टेंथ पास सर्टिफिकेट लगा देना भाई। डोमिसाइल सर्टिफिकेट अगर किसी और स्टेट से अप्लाई कर रहे हो, कास्ट सर्टिफिकेट if applicable, अगर आपका S C S T O B C से अप्लाई कर रहे हो तो कास्ट सर्टिफिकेट भी साथ में लगाना। आधार कार्ड लगाना भाई, इसकी photocopy, two passport size photographs होने चाहिए, one envelope with rupees ten postal stamp, ठीक है भाई। ये चीज़ें आपकी होनी चाहिए उस फॉर्म के साथ, तभी स्पीड पोस्ट करना, अदरवाइज फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा आपका, राइट। आगे बात करते हैं नेक्स्ट इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स की। देखिए रजिस्ट्रेशन शुरू ऑलरेडी हो चुके हैं 17 अगस्त से, यानी कि कल से ऑलरेडी शुरू हो चुके थे। अप्लाई करने की लास्ट डेट 2 सितंबर है, ज़्यादा टाइम नहीं है इसमें अप्लाई करने का, तो फटाफट से इसके लिए अप्लाई आज ही कर देना, ठीक है भाई। नेक्स्ट देखते हैं इसकी जॉब प्रोफाइल क्या रहेगी भाई। दो जो मैंने आपको ट्रेड्स बताई, हॉस्पिटैलिटी और हाउस कीपिंग, इसकी देखिए आपको काम क्या करना होता है। जॉब प्रोफाइल का मतलब होता है काम क्या करना है भाई। यहाँ पर देखिए हॉस्पिटैलिटी स्ट्रीम की अगर मैं बात करूँ तो आपको क्या करना है भाई, perform all jobs tasks associated with cooking, kitchen management, presentation of dishes, maintain sanitized and orderly environment in the kitchen, safe storage of food and other items, handling of crockery, cutlery, refrigeration, etc., laying of tables, chairs and serving food of water and etc. मतलब क्या हो गया भाई, जो हॉस्पिटैलिटी स्ट्रीम है आपको क्या करना होता है, किचन का सारे जो चीज़ें होती हैं, किचन का काम हो गया, refrigeration, crockery, maintain sanitize and orderly environment in the kitchen, safe storage of food, ये सब इस इन सभी कार्य को आपको करना पड़ेगा अगर आप इसमें सिलेक्ट हो जाते हैं तो हॉस्पिटैलिटी स्ट्रीम में, ठीक है भाई। अगर मैं बात करूं हाउस कीपिंग स्ट्रीम में तो यहाँ पर देखिए अदर टास्क हैं, जैसे cleaning of floors, rooms, bathroom, commodes, urinals, making of brooms, grass hedge, cutting ground, uh, leveling, digging of trenches, watering of garden, washing of utensils, clothes, filling of and carrying of water, handling of office equipments. Additionally, an individual would also be tasked to perform jobs associated with hair cutting, shaving, head massage, ironing clothes. मतलब क्या हो गया ये ओवरऑल अगर आप दोनों को देखें, इसके इन दोनों के टास्क को देखें तो ये एमटीएस की जॉब है दोस्तों, ठीक है। इसका नाम चाहे कुछ भी हो लेकिन हम इसको क्या कहेंगे, एमटीएस, क्योंकि हमें पता है कि ssc एमटीएस, जहां पर भी एमटीएस की भर्तियां होती हैं उनमें यही कार्य करना होता है, है ना भाई। सो मल्टीटास्किंग स्टाफ की ये जॉब है, दोनों मान के आप चल सकते हैं, राइट। आगे बात करता हूं जो इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके लिए जानने के लिए, वो है इसका सिलेक्शन प्रोसेस। सो स्टेज 1 में आपका रिटन टेस्ट होगा, बहुत आसान है। फिजिकल टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा, document verification and medical exam. सबसे पहले रिटन एग्जाम में देख लो भाई, 20 मार्क्स का ये रिटन एग्जाम होता है। 10वीं के बेस पर आपको जनरल इंग्लिश और जनरल नॉलेज के सवाल आपसे पूछे जाएंगे, 10-10 मार्क्स के होंगे, ठीक है भाई। सो केवल 20 नंबर का ये टेस्ट होता है। फिर आपका होगा फिजिकल टेस्ट। फिजिकल में देख लीजिए क्या करना है, रनिंग 1.6 किलोमीटर 6 मिनट 30 घंटे 30 सेकंड के अंदर करनी है। फिर पुशअप्स करने हैं दस, अ, 10 विद इन 1 मिनट, सिटअप्स करने हैं 10 1 मिनट के अंदर, स्क्वाट्स करने हैं 20 विद इन 1 मिनट। सो ये आपको फिजिकल टेस्ट इसका होना है। आसानी से हर बच्चा लगभग निकाल ही लेता है इसको, लेकिन फिर भी बच्चे अटक जाते हैं, तो प्रैक्टिस तो थोड़ी बहुत करनी ही पड़ती है, ठीक है। रिटन एग्जाम निकल गया तो फिर फिजिकल की तैयारी में जुट जाओ अपना। अब यहाँ पर देखिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ है सैलरी की भाई।
सैलरी की मैं बात करूं तो पहले साल जो मंथली सैलरी होगी आपकी तीस हज़ार पर मंथ होगी, लेकिन उसमें से आपके हाथ लगेगी कितनी, इक्कीस हज़ार। जो नौ हज़ार है वो आपके खाते में जुड़ते जाएंगे। नौ हज़ार आप दोगे अपनी सैलरी में से तो नौ हज़ार आपको गवर्नमेंट भी देगी हर महीने। ये आपके खाते में जुड़ते रहेंगे, आपके हाथ में नहीं आएंगे भाई। अब देखिए दूसरे साल तैंतीस हज़ार पर मंथ हो जाएगी, तेईस हज़ार एक सौ आपके हाथ में आएगी और बाकी नौ हज़ार नौ सौ खाते में चली जाएगी। और इतने ही गवर्नमेंट भी देगी हर महीने नौ हज़ार नौ सौ। तो अगर मैं बात करूं चार साल की मिला के, तो आप जो जोड़ोगे चार साल में वो पाँच लाख लगभग जोड़ोगे अकाउंट में अपने, और इतने ही जुड़ेंगे गवर्नमेंट के थ्रू। तो ये मिलाकर कितनी अमाउंट हो गई, दस लाख चालीस हजार, ठीक है, दस लाख चार हजार होगी, राइट, चार हजार होगी। इतने आपको लास्ट में जब आप रिटायर हो जाओगे, चार साल की ये जॉब होती है, चार साल के बाद आप इससे निकलोगे तो आपके अकाउंट में होंगे दस लाख से ऊपर एज सेवा निधि पैकेज, ठीक है भाई, एज सेवा निधि पैकेज। और इक्कीस साल की मैक्सिमम एज लिमिट है, यानी कि इक्कीस से पच्चीस साल की उम्र में आप रिटायर हो जाओगे। पच्चीस साल के बाद आपकी जॉब अपॉर्चुनिटीज जितने भी हैं वहां पर आप अप्लाई करोगे और तैयारी करना फिर से शुरू करोगे, ठीक है भाई। सो ये इसकी डिसएडवांटेज है दोस्तों, केवल चार साल के लिए इसमें भर्ती होती है, ठीक है, कम से कम। और इनको ये होता है कि इनको जब एक और चीज़ है, अगर इसमें आप शहीद हो जाते हैं, अग्निवीर अगर शहीद हो जाता है तो उसको शहीद का दर्जा भी नहीं दिया जाता। जैसा कि हमने एक अभी-अभी रिसेंट न्यूज़ सुनी थी, एक शहीद हुआ था अग्निवीर का ही कैंडिडेट, उन्नीस साल की उम्र थी उसकी और उसको इस शहीद का दर्जा नहीं दिया गया था। तो ये अफसोस की बात है, जब देश के लिए शहीद हुए हों, चाहे अग्निवीर हों, चाहे वैसे रिक्रूट किए गए हों, तो शहीद का दर्जा उनको ज़रूर मिलना चाहिए, है ना। सो, ये थी सारी जानकारी अबाउट नॉन कॉम्बेटेंट यानी कि हॉस्पिटैलिटी और हाउसकीपिंग की पोस्ट के लिए। तो अप्लाई जरूर कर देना दोस्तों। Agnipath Vayu dot C D A C dot in पर जाके फॉर्म डाउनलोड करो, उसको फिल करो और स्पीड पोस्ट कर दो और इसकी तैयारी में लग जाओ दोस्तों, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। ऐसी और अमेजिंग इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए जॉब का और आप तुरंत अप्लाई करके तैयारी करना शुरू कर दें। सो मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मौज लो, रोज लो, ना मिले तो खोज लो। Have a nice day.